कि अग्से सवाल पूशना देश्टरो है तो फिर लोकतंत्र का अर्थ क्या है जो हमें सामाजिक राजनितिक निया की बात करता है जो समता और समानता की बात करता है जो लोकतंत्र की बात करता है जो गंतंत्र की बात करता है ये सौमिधान हमें अधिकार देता है कि आम नागरिक में देश के प्रधान मंत्री की आखमा आख मिला के उससे सवाल कर सकता है और चलो एक बार को हम माल रहें कि फिर्धान मंतरी के खिलाब बोलना देश दरोवा आप माल रहे हो तो अडानी के खिलाब बोलना भी देश दरोवा है अभी जब कलपर सो अडानी का घोटाला खुला नौला करोर रुपय का घोटाला खुला आम जन्ता की जेव से स्टेट बैंक की जेव से लाईसी की जेव से नौना करोर रुपे निकाल के उनका घपला कर गए तो जो आडानी वो भी देश्दरोई हो गए वो भी तिरन्या लेकर खड़ा हो गया कि यह मेरा उपर नहीं है भारत के उपर हमला आए इस नेरेटिव को समझने की जरूत है इस साजिस को समझने की जरूत है थोड़े अपन अभी एक पत्रकार रिया हुआ है सिद्धिक कपन नाम है उसका केरल का पत्रकार हातरस में एक दलित लड़की के साथ रेप हुआ उसकी हत्या कर दी गई पुलिस ने रात को दो बज़े उसके घरवालों पर लाठी चला के उसकी डेड़ बॉडी मिट्टी का तेल डालके च चाहे वो पुझी के सीस में बैटे हों पुझी पती और उद्योग पती हों वे सारे तुम्हारे खिलाब एक हो जाते हैं तो तुम्हें से एक बोलता है तो सारे एक सुर में कहने लगते हैं यह देश दरोही है गदार है इसे जिल में डालो आप सरकार पर सवाल उठाओगे तो सारा मीडिया पुझी पती होगा वह आपके खिलाब बोलेगा और अगर कोई मीडिया भोलेगा भी आपके खिलाब तो एक पुझी पती उसे भी खरीद लेगा एक चैनल था जो आपके पक्षमा बोलता था एंडी टीवी उसे अभी प्रदार ने खरीद लिया और वही तिलक वाले और दाड़ी वाले और गोजो लटका के जो आते हैं वह हम लोगों को बहकाते हैं वह भी सरकार के पक्षमा खड़े हो जाते हैं इस सडियंत्र को और इस गठबंदन को समझने की जरूत है जब तक नहीं समझोगे आप यह समझते हो कि ट्रांसफार्मर को ठीक क प्रांसफार्मर को नहीं बदलोगे आपके घर में लाउट नहीं आएगी जह हिंद्र भारत जैसमाझन घृट झाल झाल